Hello friends, welcome to Aavina knitting. आज देखिए बहुत ही प्यारा सा हम ये बॉर्डर का डिज़ाइन सीखेंगे। बहुत ही आसान है इसको बनाना और इसे आप लेडीज़ कार्डिगन में, जेंट्स स्वेटर में या बच्चों के स्वेटर में किसी में भी अप्लाई कर सकते हैं। बहुत ही आसान सा है बॉर्डर का डिज़ाइन है। देखिए इसका राइट साइड है, ये देखिए इसका रॉन्ग साइड है, ये देखिए। तो चलिए फ्रेंड इस बॉर्डर को बनाना सीखते हैं, इसके फंदों का हिसाब लगा लेते हैं। तो यहाँ पर हमें इस बॉर्डर को बनाने के लिए इवन नंबर में फंदे लेने हैं, तीन तीन तीन, इस तरह से हमें फंदों का हिसाब रखना है। और देखिए दो सिलाई का हमारा बॉर्डर का डिज़ाइन है, राइट साइड से शुरू होगा। और इसके लिए यहाँ पर हमने नीडल ली है, टेन नंबर की नीडल ली है। आप चाहें तो इलेवन नंबर से बॉर्डर को बुन सकते हैं। और यहाँ पर मैंने जो ऊन लिया है फोर प्लाई वूल है, देखिए। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और इस बॉर्डर को बनाना सीखते हैं। तो यहाँ पर मैंने इस बॉर्डर को बनाने के लिए देखिए टोटल पंद्रह फंदे लिए हैं। अब दो सिलाई हम इसमें बेस बुनेंगे। पहला फंदा हम सीधा बुनेंगे, देखिए एक फंदा उल्टा बुनेंगे, दो फंदे सीधे बुनेंगे। देखिए यहाँ पर हमने एक फंदा stitch का बुना, अब एक फंदा उल्टा, दो फंदे सीधे, यही तीन फंदे का डिज़ाइन हम बार बार रिपीट करेंगे। ये देखिए एक फंदा उल्टा, दो फंदे सीधे, एक फंदा उल्टा, दो फंदे सीधे, एक फंदा उल्टा, दो फंदे सीधे, एक फंदा उल्टा और लास्ट का stitch का फंदा है, इसे हम सीधा बुनकर सिलाई को देखिए कंप्लीट कर लेंगे। उल्टी सिलाई, एक फंदा उल्टा, एक फंदा सीधा, दो फंदे उल्टे, ये भी हमारी फाउंडेशन रो है। एक फंदा सीधा, दो फंदे उल्टे, एक फंदा सीधा, दो फंदे उल्टे, एक फंदा सीधा, दो फंदे उल्टे, एक फंदा सीधा और लास्ट का फंदा उल्टा बुनते हुए सिलाई कंप्लीट कर लेंगे। तो दो सिलाई हमारी फाउंडेशन रो हो गई है। आप चाहें तो फर्स्ट रो से भी इसको पैटर्न को बना सकते हैं। फाउंडेशन रो नहीं बुनना चाहते तो आप फंदे डालने के बाद ही डिज़ाइन डाल सकते हैं। तो अब देखिए पहला फंदा stitch का हम सीधा बुनेंगे। अब ये तीन फंदों का हम डिज़ाइन बार बार रिपीट करेंगे। यहाँ से ध्यान से देखिएगा, एक फंदा उल्टा बुनेंगे, धागा पीछे करेंगे। अब देखिए दो फंदों का ऐसे देखिए एक करेंगे, ये देखिए। अब ये वाला फंदा है, आगे वाले फंदे को हम एक बार फिर से उठा लेंगे और दोबारा से हम यहाँ पर बुन देंगे। देखिए ऐसे। अब एक फंदा उल्टा बुनेंगे, फिर से देखिए दो फंदों का ऐसे एक करेंगे और आगे वाले फंदे को हम देखिए फिर से उठाते हुए यहाँ से इसको बुन लेंगे। देखिए एक फंदा उल्टा बुनेंगे, धागा पीछे करेंगे, दो फंदों का एक करेंगे और इस फंदे को हम यहाँ से उठा लेंगे और दोबारा से इसको बुन देंगे। एक फंदा उल्टा बुनेंगे, धागा पीछे करेंगे, दो फंदों का एक करेंगे और इस फंदे को उठाएंगे, ये देखिए यहाँ से, और इसको फिर से बुनेंगे। एक फंदा उल्टा बुनेंगे, एक फंदा सीधा बुनेंगे। तो ये सिलाई देखिए कंप्लीट हो गई। उल्टी सिलाई को ध्यान से देखिएगा। एक फंदा उल्टा बुनेंगे, एक फंदा सीधा बुनेंगे, धागा अपने साइड लाएंगे। देखिए एक फंदा उल्टा बुन लेंगे और ये वाला फंदा हम देखिए ऐसे ही बगैर बुना ले लेंगे। ऐसे एक फंदा सीधा बुनेंगे, फिर से एक फंदा उल्टा बुनेंगे और ये फंदा हम बगैर बुना उतार देंगे। एक फंदा सीधा बुनेंगे, एक फंदा उल्टा बुनेंगे, एक फंदा बगैर बुना उतार देंगे, एक फंदा सीधा बुनेंगे, एक फंदा उल्टा बुनेंगे, एक फंदा बगैर बुना उतारेंगे, एक फंदा सीधा बुनेंगे और लास्ट का फंदा उल्टा बुन लेंगे। तो ये दो सिलाई का हमारा देखिए बॉर्डर का डिज़ाइन बन गया। अब फिर से ध्यान से देखिएगा, एक फंदा सीधा बुनेंगे, एक फंदा उल्टा बुनेंगे, धागा पीछे करेंगे। अब दो फंदों का हम देखिए एक करेंगे और ये वाला फंदा आगे वाला फंदा फिर से हम नीडल पर उठाएंगे और इसको बुन लेंगे। एक फंदा उल्टा बुनेंगे, धागा पीछे करते हुए दो फंदों का एक करेंगे और इस फंदे को फिर से उठाते हुए बुनेंगे हम। एक फंदा उल्टा बुनेंगे, धागा पीछे करेंगे, दो फंदों का एक करेंगे, इस फंदे को उठा लेंगे और फिर से बुनेंगे। तो यही बार बार हम डिज़ाइन रिपीट करते जाएंगे। ये देखिए एक फंदा उल्टा बुनेंगे, एक फंदा सीधा बुनेंगे। उल्टी सिलाई एक बार फिर से देख लीजिए। एक फंदा उल्टा बुनेंगे, एक फंदा सीधा बुनेंगे, एक फंदा उल्टा बुनेंगे और एक फंदे को हम बगैर बुना उतार देंगे। एक फंदा सीधा बुनेंगे, एक फंदा उल्टा, एक फंदा बगैर बुना निकाल देंगे, एक फंदा सीधा, एक फंदा उल्टा बुनेंगे, एक फंदा बगैर बुना उतारेंगे। तो पूरी सिलाई हम ऐसे ही कंप्लीट करेंगे।
ये देखिए इस तरह से। तो यही दो सिलाई का पैटर्न बार बार रिपीट करेंगे और जब हम ये बार दो सिलाइयाँ बार बार रिपीट करेंगे तो देखिए बॉर्डर हमारा कुछ इस तरह से बनता जाएगा। बहुत ही प्यारा और आसान सा बॉर्डर का डिज़ाइन है, आप इसे ट्राई कीजिएगा और अपना फीडबैक दीजिएगा कि कैसा लगा। अगर आपको मेरा डिज़ाइन पसंद आता है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें, कमेंट्स करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कुछ नए आइडियाज़ के साथ, तब तक के लिए थैंक यू।